नमस्कार, Evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। झारखंड में बड़े पैमाने पर शिक्षकों की भर्ती की तैयारी। झारखंड के बेरोजगार युवाओं के लिए बड़ी खबर है। बता दें, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो प्रदेश की हेमंत सोरेन सरकार जल्द ही बड़े पैमाने पर शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर सकती है। बता दें, शिक्षकों की बहाली क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं में करने की योजना है। दरअसल प्रदेश सरकार ने राज्य कर्मचारी चयन आयोग की ओर से ली जाने वाली नियुक्ति परीक्षा में जनजातीय और क्षेत्रीय भाषाओं को शामिल किया गया है। बताया जाता है कि सरकार ने स्कूल में इन भाषाओं की पढ़ाई शुरू करने की योजना बनाई है। ऐसे में प्राथमिक से लेकर प्लस टू स्तर तक के स्कूल में इन भाषाओं के लिए शिक्षकों की जरूरत पड़ेगी। अगर सब कुछ योजना के मुताबिक ही चला तो क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं के लिए शिक्षकों के पद सृजित किए जाएंगे। झारखंड के सभी ग्राम पंचायतों में मुफ्त दवा। झारखंड के सुदूरवर्ती क्षेत्रों तक बेसिक दवाओं की सुगमता से पहुंच सुनिश्चित कराने की तैयारी चल रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर प्रदेश का स्वास्थ्य विभाग एक प्रस्ताव तैयार कर रहा है, जिसके तहत प्रदेश की सभी पंचायतों में जेनरिक दवाओं की दुकानें खोली जा सके। बता दें, इन दुकानों से दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को आसानी से मुफ्त में दवाएं मिल सकेंगी। ऐसे में सामान्य बुखार, जुकाम, खांसी, दस्त, हल्के फुल्के जख्म आदि के लिए ग्रामीणों को भटकना नहीं पड़ेगा। अगर योजना के मुताबिक प्रस्ताव को जमीन पर उतारा जा सका तो स्वास्थ्य सुविधाओं की दिशा में यह एक मील का पत्थर साबित हो सकता है। रांची में दौड़ेगी इलेक्ट्रॉनिक बसें। राजधानी में अब आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक बसें दौड़ेगी। बता दें, इलेक्ट्रॉनिक बसों में जीपीएस सिस्टम रहेगा, जिससे रांची नगर निगम का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर की बसों पर निगरानी रहेगी। इसके लिए रांची नगर निगम प्लान तैयार कर रहा है। बता दें, इलेक्ट्रॉनिक बसों के अलावा सामान्य बसें और एसी बसें भी चलाई जाएंगी। इन बसों का किराया कम रखा जाएगा ताकि लोगों को सस्ती और बेहद बस सेवा का लाभ मिल सके। यह बसें हर उस इलाके में चलाई जाएगी जहां अभी यातायात के साधन नहीं मिलते। इससे जनता को राजधानी के सभी इलाकों में पहुंचने में आसानी हो जाएगी। सीआईएसएफ डॉग ट्रेनिंग सेंटर में 25 जाबाज pass out. CISF dog training centre में मंगलवार को 25 जाबाज पास आउट हो गए हैं। बता दें, अब उनकी तैनाती Ranchi airport, Guwahati airport, Bhilai plant, Bokaro plant सहित अन्य शहरों में होगी। यह मिनटों में विस्फोटक पदार्थों को खोज निकालने में माहिर होंगे। बता दें, अपराधियों पर लगाम कसने के साथ साथ कंपनियों में चोरी के वारदातों पर भी रोक लगाए जाएंगे। 25 डॉग में से 21 को एक्सप्लोसिव डिटेक्शन और 4 डॉग्स को ट्रैकर का प्रशिक्षण दिया गया है।
यूनाइटेड बैंक के लॉकरों से गायब हुए करोड़ों के जेवरात। पंजाब नेशनल बैंक में विलय के बाद यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया की डाल्टनगंज शाखा के लॉकरों से करोड़ों रुपए के जेवरात गायब हो गए हैं। इस मामले में बैंक के डिप्टी मैनेजर प्रशांत कुमार सहित आधा दर्जन बैंक कर्मियों और स्वर्ण कारोबारियों को हिरासत में लेकर पूछताछ जारी है। बता दें, शाखा प्रबंधक को भी पुलिस ने पूछताछ के लिए दो दिन से मेदिनीनगर टाउन थाना में रखा है। दूसरी तरफ पंजाब नेशनल बैंक की रांची स्थित क्षेत्रीय कार्यालय से तत्कालिक व्यवस्था के तहत रामाशंकर शर्मा को बतौर शाखा प्रबंधक डाल्टनगंज ब्रांच में तैनात किया गया है। बंधु तिर्की से लातेहार डीसी बोले, बालू माथ न जाए, मुस्लिम इलाका है। झारखंड के लातेहार जिले के डीसी अबू इमरान के एक बयान वायरल हो रहा है। बता दें, इसको लेकर काफ़ी विवाद हो गया है। इस वायरल ऑडियो में डीसी अबू इमरान प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष और विधायक बंधु तिर्की को मुसलमान बहुल इलाका होने के चलते से बालू माथ न जाने को कह रहे हैं। गैंगस्टर अमन साव गिरोह से जुड़े अपराधियों के ठिकाने पर छापा। राज्य में संगठित आपराधिक गिरोह से जुड़े अपराधियों के खिलाफ एटीएस ने कार्रवाई शुरू कर दी है। एटीएस के एसपी प्रशांत आनंद के निर्देश पर मंगलवार को जेल में बंद गैंगस्टर अमन साव गिरोह से जुड़े अपराधियों के संपत्ति के बारे में जानकारी एकत्र करने के लिए एटीएस की टीम ने राज्य के सात जिलों में अपराधियों के सोलह ठिकाने पर छापेमारी की। बता दें, छापेमारी रांची, पलामू, चतरा, हजारीबाग, रामगढ़, धनबाद और बोकारो में हुई है। ग्यारह हजार हाई वोल्टेज विद्युत तार की चपेट में आने से जंगली हाथी की मौत। बेहरीन बासा पंचायत के टकबहार राजस्व ग्राम के तेतर टोली में ग्यारह हजार हाई वोल्टेज विद्युत तार की चपेट में आने से एक जंगली हाथी की मौत हो गई है। जानकारी के मुताबिक एक जंगली हाथी झुंड से बिछड़कर सोमवार की रात्रि लगभग दो बजे तेतर टोली गांव की तरफ आया। इसी क्रम में झूलते हुए हाई वोल्टेज विद्युत तार की चपेट में आ गया, जिससे उसकी मौत घटना स्थल पर ही हो गई। सुबह में ग्रामीणों ने हाथी का शव देखा। गुमला के असुर जनजाति के लोग करते हैं महिषासुर की पूजा। गुमला में असुर जनजाति के लोग महिषासुर की पूजा करते हैं। बता दें, महिषासुर को अपना पूर्वज मानने वाले असुर जनजाति जंगल व पहाड़ों में निवास करते हैं। बता दें, माँ दुर्गा की पूजा के बाद इस जनजाति के लोग अपनी प्राचीन परंपराओं के आधार पर महिषासुर की पूजा करते हैं। श्री दुर्गा पूजा में जहां हम माँ दुर्गा की पूजा करते हैं, ठीक इसके विपरीत एक समुदाय आज भी महिषासुर की पूजा करते हैं। हम बता दें आपको, ये जाति असुर जनजाति के हैं।
गुमला में क्राइम रोकने के लिए मास्टर प्लान तैयार। गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम बकारीब ने गुमला शहर की सुरक्षा के लिए विशेष योजना बनाई है। ट्रैफिक व्यवस्था को भी दुरुस्त किया जाएगा। वहीं दस स्थानों पर बने बीट में पुलिस अधिकारी तैनात रहेंगे। प्रत्येक दिन दो घंटे चिन्हित बीट में बैठेंगे। इस दौरान पुलिस अधिकारी लोगों की समस्या सुनेंगे। लोग खुलकर अपनी बातों को पुलिस के समक्ष रख सकेंगे। पुलिस व जनता के बीच बेहतर संबंध बनाने की योजना है। बाबा मंदिर में ई पास के लिए नई वेबसाइट जारी। थंडरिंग के कारण झारखंड दर्शन वेबसाइट के बंद हो जाने से ई पास सिस्टम की व्यवस्था बंद हो गई थी। बता दें, तब जिला प्रशासन ने अस्थायी स्तर पर श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए बाबा मंदिर की वेबसाइट में लिंक जारी कर ई पास सिस्टम की वैकल्पिक व्यवस्था शुरू की। लिंक मंगलवार की देर रात जारी कर दिया गया। बता दें, जिला प्रशासन की darshan dot Babadham dot O R G link पर श्रद्धालु बाबा मंदिर में प्रवेश के लिए अपना ई पास बनवा सकेंगे। जारी ई पास से बाबा मंदिर में प्रवेश कर जलार्पण पूजन कर सकेंगे। उक्त जानकारी डीसी मंजूनाथ भयंत्री ने दी। हेमंत सोरेन आज करेंगे धोती साड़ी का शुभारंभ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन उपराजधानी दुमका की धरती से बुधवार को सोना सोबरन धोती साड़ी योजना का राज्य में शुभारंभ करेंगे। इस योजना के तहत पूरे राज्य में गरीबों को महज दस दस रुपये में धोती साड़ी का वितरण किया जाएगा। बता दें, खाद्य एवं आपूर्ति विभाग की इस योजना के शुभारंभ होते ही पूरे राज्य में वितरण का कार्यक्रम शुरू हो जाएगा। दुमका सहित विभिन्न जिलों में धोती साड़ी व लुंगी आवंटित हो चुका है। बुधवार को पुलिस लाइन मैदान में भव्य कार्यक्रम के साथ इसकी शुरुआत होगी। समारोह में वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव भी मौजूद रहेंगे। कनीय अभियंताओं की मेरिट लिस्ट जारी करने पर हाई कोर्ट ने लगाई रोक। झारखंड हाई कोर्ट में ग्रामीण विकास विभाग में संविदा पर कनीय अभियंताओं की नियुक्ति के मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने अगली सुनवाई तक इस नियुक्ति की मेरिट लिस्ट को जारी करने पर रोक लगा दी है। अदालत ने कहा कि अगर मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई तो वह प्रभावी नहीं होगी। फिलहाल रांची जिले की मेरिट लिस्ट पर ही रोक है। 2006 से गाँव में बन रहा कुआँ, आलमगीर आलम। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने अपने ही विभाग में मनरेगा के तहत संचालित की जाने वाली नई पुरानी योजनाओं पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने खेत या गाँव में बनने वाले कुआँ का उदाहरण देते हुए कहा कि मनरेगा योजना 2006 से प्रभावी है। हर वर्ष हर गाँव में पाँच पाँच कुएँ दिए जाते हैं। हमारे आने के बाद तो इसे दस दस कर दिया गया। इस लिहाज से देखें तो हर खेत में कुआँ होना चाहिए था, लेकिन गाँव में जाकर देखें तो दिख जाएगा कि वहाँ कितना कुआँ है। यह भी पूछा कि हर साल बनने वाले बकरी शेड कहाँ हैं। ग्रामीण विकास मंत्री ने बुधवार को मनरेगा के तहत ग्रामीणों से आस मनरेगा से विकास नामक नई योजना की लॉन्चिंग के मौके पर यह बातें कही है।
रांची में भारी बारिश। राजधानी रांची में सुबह से बारिश जारी है। बता दें, इस कारण लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिम बंगाल के गंगा के दक्षिणी मैदानी क्षेत्र में एक कम चक्रवाती क्षेत्र से जुड़ा कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। इसका टर्फ लाइन झारखंड के साथ पड़ोसी राज्यों में देखने को मिल रहा है। इस कारण राज्य के मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। मौसम पूर्वानुमान बताया गया कि इसके कारण आज राज्य के विभिन्न जिलों के कई स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश भी होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.